वर्ल स्टीट्स के गहरी गलियों में रहता है दुनिया का सबसे सक्सेस्फुल फाइनेंशियल कमपनी का हेड़कॉर्टर ब्लैक रॉक ये है ब्लैक रॉक जिसका एम्यू बड़े बड़े देशों के पूरे साल भर के जीडीपी से भी जादा है जहाँ पर इंडिया पाकिस्तान पांगलादेश श्रीलंका के जीडीपी को मिला भी अगर दिया जाए तो भी जाकर इतना पैसा नहीं होता है जितना पैसा सिर्फ एक प्राइवेट कंपनी ने एसेट्स के जरीए इनिवेस्ट कर रखा है करीब आट ट्रिलियन डालर से भी जादा ये है सक्से स्टोरी ब्लैक रॉक की ये है लेरी फिंक फाउंडर एंड सीईयो और ब्लैक रॉक अब यही सोच रहे हो ना कि इस कंपनी के पास इतना मोटा पैसा आया कहा से ब्लैक रॉक बेसिकली एक एसेट मेनेजमेंट सिस्टिम का काम करता है अब यह आप यह सोच रहे होगे कि एसेट मेनेजमेंट सिस्टिम क्या होता है Basically clients के mutual funds, ETFs और investment vehicles को manage करके उसे अपने clients को interest provide करता है इतना पैसा एक private company के पास होने के बाद जाहिर सी बात है powers तो आई जाने वाले इनी powers के चलते इनकी market में value भी बहुत जादा है यह New York based company है जिसे 1988 में fixed income institutional asset manager के कारिया में बनाया गया था जो तभी सिर्फ clients से सिर्फ एक fixed amount एक fixed schedule पर invest करती थी पर देखते ही देखते यह scale होकर risk management के tools यानि कुछ ऐसे solutions भी बनाने लगी जिसे clients अपने invested amounts को कुछ अच्छे से risk free invest कर पाई आज की date में BlackRock के 70 offices तीस अलग-अलग देशों में located है जिन में 19,800 से जादा employees काम कर रहे है ऐसे कौन से tactics थे जिसने इसे इतना बड़ा बना दिया आईए देखते है History of BlackRock 1976, Larry Fink अपनी career की शुरुवात Boston Corporation से करते है जिसमें वो जल्दी mortgage और real estate division के head बन जाथ पर जैसे जैसे साल गुजरते हैं वैसी उनकी और seniors के business visions की टकराव होती है 1986, साल का second quarter Larry Fink के दिन में सब कुछ अच्छा चल रहा था Larry Fink को confident और control फिल हो रहा था पर तब ही अचानक एक news आती है कि Boston ने technical खराबी के चलते 100 million dollars का loss कर दिया है 1988 में Fink और साथ और team members Robert S. Caprito, Susan Wagner, Barbara Novick, Ralph Colston, Ben Golb, Huge Farther, Keith Anderson इन्होंने मिलकर BlackRock की शुरुवात एक asset risk management company के तौर पर की पर Larry Fink का vision इससे बहुत बढ़ा था एक company है तो उसमें लोगों के अलग-अलग opinions तो रहेगी Stephen A. Shosman ये दोनों company के co-founder थे जिनका decision making body में बहुत important role होता है Fink कह रहे थे कि वो bank से talented लोगों को attract करने के लिए नए hires को equity देना चाते जबकि Shosman लैक स्टोन के stakes को और कम नहीं करना चाते इसी बहाँ भीड में दोनों founders को अलग-अलग होने पर मजबूर कर दिया जिसके बाद इसी चीज को नकारते हुए Shosman ने अपने black rocks में से sticks बेच दिये और company से बाहर निकल गये और वही से शुरू होती है company की growth की शुरूआ ब्लैक रॉक ने अपने पहले 14 डॉलर के shares पब्लिक किये जो किसी को भी अलाव करता था अपने company का कुछ हिस्सा खरीदने के लिए और देखते ही देखते ये company 1999 के अंत तक 165 billion dollars के assets manage कर रही थी 165 billion dollars आप यही सोच रहे होगे ना कि एक साल के अंदर इस company ने 165 billion dollars लाएक आसे दरसल तभी ये कुछ companies जिनके साथ BlackRock की direct competition थी जैसे State Still Global Advision जिसे SSGA कहां तर दे वैंगार्ड ग्रूप, Fidelity Investments, T.R.O.Price, PIMCO, Franklin Templeton Investments, Northern Trust दरसल इन companies ने अपने competitors को ही acquire करना शुरू कर दिया, जिससे क्या हुआ कि दोनों की फाइदा हो रहा था Acquired company को grow करने का और जल्दी नए market technologies और talent से जुढने का मौका मिल रहा था और BlackRock को भी इन companies के funds को इस्तमाल करके अच्छा कासा revenue generate करते आ रहा था 2010 में BlackRock के एक founder Ralphs Colston इस company को दुनिया का most influential institute करार देती है अभी भले ही वो उनका perspective है उसे दुनिया का most influential करार देने पर पर ये कुछ जूड़ बात भी नहीं थी बलकि उसके अगले ही साल BlackRock ने Genzyme जो एक biotechnology sector का एक बहुत बड़ा company था उसने उसे replace करके SNP index में अपनी जगा बना ली SNP index में जगा बनाना एक बहुत बड़ा मुकाम था तरसल SNP index अमेरिका के लिए barometer की तरह काम करता है जैसे barometers को weather conditions को predict करने में इस्तमाल किया जाता है उसी तरह ये SNP index भी काम करता है वैसे ही investors और traders के लिए SNP index अमेरिका के stock market को समझने के काम में आता है और देखते ही देखते 2013 में BlackRock को Fortune List के 50 सबसे admired companies के list में शामिल कर दिया गया आपको Fortune List नहीं पता होगी तो बता दू कि इस list में दुनिया के 500 सबसे बड़े companies को दर्ज किया जाता है ये BlackRock के लिए एक बहुत बड़ा मुकाम था Fortune List में दर्ज होने के कारण इसकी market में और भी reputation बढ़ गया उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी commercial bank of China थी अपने 3 trillion dollars के साथ पर BlackRock ने 4 trillion dollars के साथ इस bank को पीछे छोड़ दिया जिससे इसे दुनिया की सबसे ज़ादा पैसे handle करने वाली company का खिताब मिल गया March 2017 तक आते आते BlackRock को ये दिख रहा था कि market का रूख बड़ रहा है लोग passive investment की तरफ ज़ादा बढ़ रहे हैं जिसके कारण उनके actively managed funds business पर भारी नुकसान हो रहा था पर ये passive investment होता गया है दरसल passive investments जो आप property लेते हो और उसे लंबे समय तक वैसी छोड़ देते हो ना उसे ही कहते है passive investment और वही market में चल रहा था इसी बढ़ते market को देखकर Blackrock ने अपने business strategies में बदलाव लाने की कोशिश की इस नए market trend में पुराने तोर तरीके काम नहीं आ रहे थे इसी कारण Blackrock से 7 highly skilled portfolio managers को बाहर निकाल दिया गया जिसके कारण company को 25 million dollars का नुकसान हो गया पर इसी finance के बढ़ते हुए market में बने रहने के लिए कई बार risk लेना बढ़ते हैं और Blackrock के लिए ये risk लेना कामियाब सा भी तो इस transformation में not only funds पर अपने European business में भी Blackrock ने transformation लाने की कोशिश की ये अपने portfolio को बदलना चाहते थे इन्होंने CRH, PLC और Bank of Ireland में भी अपने stakes को बढ़ा लिया और 2017 तक आते आते iShares जो Blackrock की subsidiary company है उसने 1.41 trillion dollars की valuation क्रॉस कर ली थी जो अके लिए Blackrock के total valuation में 26% का contribution करती थी October 13, 2017 को Larry Fink को एक message आता है company को 50 billion dollars का नुकसान हो गया है और देखते ही देखते October और December में Blackrock के assets 468 billion dollars से गिर जाते company 6 trillion dollars से भी जादा नीचे चली जाती है 2011 के बाद का ये सबसे बड़ा decline था ये साल company के लिए बहुत ही खराब साबित हो रहा था गिरते वे asset prices, investors और clients के साथ लगातार meetings और यही नहीं company को परियावरन खरब करने के लिए दोशी भिठा रहा जा रहा था पर ऐसा गियो Blackrock ने Exxon Mobile, Ford Motor Company, Cargill जैसे fraud companies में invest कर रहा था जिसके कारण ये companies और भी बढ़ रहे थी उसके कारण pollution भी बढ़ रहा था इसी बढ़ते हुए allegations और company के investors के trust को जीतने के लिए 2020 में Fink Announce करते है कि वो परियावरन की रक्षा करने के लिए उनके future investments को सिर्फ परियावरन को ध्यान में रखने वाले companies में ही invest करेगे और फिर क्या इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए BlackRock ने अपने जो कोईले में 500 million dollars के shares थे वो भी उन्होंने बेश दिये August 2020 आते आते BlackRock को Chinese Security of Regulatory Commissions ने चाइना में mutual funds शुरू करने के लिए approval दे दिया पर इन पर media reporters की निगरानी ज़रूर रहती है BlackRock इतना ज़ादा पैसा handle करता है जिसी वज़े से ये बड़ी-बड़ी multi-billion dollar companies जैसे Apple, Microsoft जैसे companies इनके top shareholders की list में दिखाई देते हैं BlackRock एक बड़ी circular type की ownership को follow करता है जिसमें बहुत सारे companies एक दूसरे के shares में invested होते हैं जिसके कारण इन companies में decision making की अनबन शुनू हो जाती है जिसके कारण BlackRock पर flight के ticket prices भी बढ़ाने के allegations लगए थे जबी भी एक बड़ी company दो competing companies में invest करती है तो जो दो companies होती है उनके बीच competition कुछ हद तक कम हो जाती है क्योंकि उन्हें पता है investors को भी तो खुश रखना होता है पर in allegations और losses के बावजूद BlackRock ने पीछे मुड़ कर नहीं देखा और आज BlackRock 8 trillion dollars से भी ज़्यादा की valuation रखता है यह थी BlackRock की success story तो guys आपको कैसी लगी यह BlackRock की success story हमें comments में ज़रूर बताना और ऐसी नई topics पे वीडियो देखने के लिए इस channel को subscribe भी कर देना तब तक के लिए बाई बाई